सो, ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है कि मुझे गेट का तैयारी करना चाहिए या मुझे प्लेसमेंट तैयारी करना चाहिए, मेरे लिए कौन सा बेहतर है, तो ये काफ़ी कन्फ्यूज़न बना रहता है बच्चों में, खास करके वो बच्चे जो थर्ड ईयर में है, क्योंकि मैक्सिमम जो स्टूडेंट है वो फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में गेट का तैयारी स्टार्ट ही नहीं करते हैं। वैसे मैं आपको पहले से ही बताते आ रहा हूँ कि आपका टारगेट सच में गेट एग्जामिनेशन है, तो फर्स्ट ईयर से ही एक्टिव हो जाइए। देखो मैं इसलिए एक्टिव होने के लिए बोल रहा हूँ, अब काफ़ी सारे बच्चे सोचते कि लाइक इतना कौन टाइम देगा एक पर्टिकुलर एग्जाम को क्रैक करने के लिए। देखो बात क्रैक करने का नहीं हो रहा, ठीक है, आपको अगर पहले से पता होता है कि हाँ जी इसका सिलेबस ये है, इसका वेटेज ये है, तो आप उस चीज़ पर फोकस ज़्यादा देते हो। सपोज़ कोई एक सेमेस्टर में सब्जेक्ट है, ठीक है, सपोज़ आप थर्ड सेमेस्टर में हो एंड वहाँ पर कोई सब्जेक्ट है एंड वो जो सब्जेक्ट है गेट में उतने नहीं पूछे जाते हैं, काफ़ी उसका वेटेज कम है, ठीक है, तो हो सकता है आप उस पर ज़्यादा फोकस नहीं दे रहे हो, आप उसको ऐसे पढ़ाई कर रहे हो सो that semester का जो एग्ज़ाम है वो निकल जाए एक बढ़िया मार्क्स से, एंड बाद में आप उसमें टाइम इन्वेस्ट कर रहे हो एंड आप उस पर ज़्यादा फोकस कर रहे हो वो सब्जेक्ट पर जहाँ पर वेटेज ज़्यादा है। तो अगर ये पता होता है पहले से, मैं एक वीडियो बना रखा हूँ सिलेबस एंड वेटेज के बारे में, तो प्लीज़ वो वीडियो जरूर देखिए। आपको इस वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन वहाँ पर मिल जाएगा, वहाँ पर मैं काफ़ी डिटेल में बता रखा हूँ कि सिलेबस क्या है एंड वेटेज क्या है। आपका अगर पेपर कंप्यूटर साइंस है, आप सभी स्टूडेंट को तो पता ही होगा physics wallah के बारे में। अगर हम लोग एडटेक प्लेटफॉर्म की बात करें then PW India का मोस्ट ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म बन चुका है। हमारे अलग सर जी ने इस जर्नी को स्टार्ट किया था I T, JEE and NEET के साथ, and right now most demanding courses and contents launch हो चुका है, like class eighth to class twelfth बच्चों के लिए बोर्ड्स हो गया, एनडीए हो गया, कॉमर्स हो गया, यूपीएससी हो गया, गेट हो गया, तो ये सारी चीज़ें आपको pw पर देखने को मिलेगा। इनका जो एंड्रॉइड एप्लीकेशन है एंड जो वेबसाइट है। एंड बता दो हिंदी, इंग्लिश, बंगाली के अलावा जल्द ही जो बाकी सब जो रीजनल लैंग्वेजेस है उनमें भी कोर्सेज एंड कंटेंट्स लॉन्च होने वाला है, सो that India का हर एक स्टूडेंट pw का बेनिफिट उठा सके। आप में से जो भी व्यूअर है जो इस वीडियो को देख रहे हो, तो आपने क्लास ट्वेल्थ के बाद I T JEE के एग्जाम तो दिया ही होगा। कई सारे बच्चे तो इवन वन ईयर टू ईयर का गैप ले लेते हैं सो that उनको एक अच्छा N I Ts, triple I Ts मिल जाए। एंड इवन कई सारे बच्चे दो साल पहले ही I T का प्रिपरेशन स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन मैक्सिमम बच्चे का जो ड्रीम कॉलेज है वो नहीं मिल पाता है। सो, क्या आप अब I T में नहीं जा सकते हो? तो देखिए ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपका जो ड्रीम कॉलेज है वो अभी भी पूरा कर सकते हो। तो gate exam एक ऐसा माध्यम है जिसको दे करके आप एम टेक कर सकते हो top I I Ts, N I Ts में। एंड आप सिर्फ एम टेक ही नहीं बल्कि जो गवर्नमेंट जॉब सेक्टर है वहाँ पर भी जा सकते हो, लाइक जो पीएससी हो गया एंड जो पीएसयू का जो एवरेज पैकेज हो गया वो लगभग तेरह से पंद्रह लाख होता है। तो आप समझ सकते हो जो एवरेज जब तेरह से पंद्रह लाख है तो इसका हाईएस्ट पैकेज कितना जाता होगा। सो आप सही बच्चों को बता दूं, pw आपके लिए लेकर आया है GATE Wallah, जहां पर इंडिया के बेस्ट फैकल्टीज जो ऑलरेडी gate exam क्रैक कर चुके हैं एंड कई सारे बच्चों को गाइड ऑलरेडी कर चुके हैं, तो वो सारे टीचर्स आपको गाइड कर रहे होंगे, वो सारे टीचर आपको पढ़ा रहे होंगे, सो that आपका जो ड्रीम कॉलेज है वो आप प्राप्त कर सको। आपको जहाँ भी जाना है gate exam को देकर के आप वहाँ पर पहुँच सको। gate 2023 के लिए already free crash course start हो चुका है।
आपको यूट्यूब पर सारे लेक्चर्स मिलेंगे विथ प्रॉपर नोट्स एंड ये जो नोट्स है सबसे बेस्ट नोट डिलीवर किया जा रहा है बच्चों को जो gate 2023 के लिए पढ़ाई कर रहे हैं। तो मेक श्योर इनके जो यूट्यूब चैनल है जरूर फॉलो कीजिए। आपके लिए पराक्रम बैच है for GATE 2024 which is full one year batch for third year student for rupees five triple nine. श्रेष्ठ बैच है for GATE 2025 batch which is a full two year batch for second year student at rupees seven triple nine. आप जो भी ब्रांच से क्यों ना बिलोंग करते हो, like mechanical, civil, electrical, electronics, computer science, जैसे मान लीजिए आप कंप्यूटर साइंस स्पेशलाइजेशन लिए हो, आईटी लिए हो, तो एक्चुअली सीएससी के अंडर में ही आता है। तो सीएससी हो गया, आपके इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, सिविल हो गया, मैकेनिकल हो गया, इलेक्ट्रिकल हो गया, तो सारे ब्रांचेस आपको मिल रहे होंगे। डिटेल्स आप स्क्रीन पर देख सकते हो एंड यहाँ पर सब कुछ जो बच्चों को रिक्वायरमेंट होता है हर एक चीज़ मिलेगा, लाइक डीवीपीस हो गया, आपका नोट्स हो गया, आपका रिकॉर्डेड लेक्चर्स हो गया, जो भी कुछ डाउट डिस्कशन हो गया, सब कुछ आपको मिल रहा होगा। तो आप जल्दी ही एनरोल कर सकते हो सो that आपका जो प्रिपरेशन है वो जल्दी स्टार्ट कर सकते हो। और बता दो, देखो आपका जो फर्स्ट अटेम्प्ट है गेट का वो थर्ड ईयर से स्टार्ट हो जाता है। तो जो भी बच्चे इंटरेस्टेड है आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो एंड अगर कोर्स में एनरोल कर रहे हैं तो आप ये COUPON CODE यूज़ कर सकते हो सो that आपको flat extra rupees five hundred off मिल सके। स्पेशली बात किया जाए सीएससी का, आईटी का, सीएससी स्पेशलाइजेशन का, ठीक है। तो देखो सीएससी स्पेशलाइजेशन, आईटी, सीएससी, यहाँ पर आपको कई सारे सब्जेक्ट कॉमन मिलेंगे जो कि आप प्रिपरेशन कर रहे होंगे प्लेसमेंट के लिए एंड वो सब सब्जेक्ट गेट में भी पूछे जाते हैं। तो ये बताया जाता है, बताया क्या जाता है, ये है ही, ठीक है, कि आपका अगर ब्रांच सीएससी है, आईटी है, सीएससी है, स्पेशलाइजेशन है एंड आपका सब्जेक्ट अगर सीएस है, कंप्यूटर साइंस है गेट के लिए, देन मार्क्स स्कोर करना लाइक इजी हो जाता है। लेकिन वो बच्चे जो मैकेनिकल लेके पढ़ाई कर रहे हैं, सिविल लेके पढ़ाई कर रहे हैं, इलेक्ट्रिकल लेके पढ़ाई कर रहे हैं और बाकी सब ब्रांच लेके पढ़ाई कर रहे हैं, इसके अलावा, ठीक है, इसी में थोड़ा बहुत कॉमन हो जाता है, उतना कॉमन नहीं होता है, ठीक है। तो उनके लिए थोड़ा लाइक टफ बन जाता है क्योंकि उनके कोर्स में वो सब सब्जेक्ट ज़्यादा इंक्लूड होते हैं नहीं एंड सपोज अगर रहता भी है तो डिटेलिंग काफ़ी कम होता है, ठीक है। तो आपका अगर ये सब ब्रांच है तो वेल एंड गुड, काफ़ी अच्छा बात है। लेकिन सपोज़ आपका मैकेनिकल है, सिविल है एंड इलेक्ट्रिकल हो गया या बाकी सब कोर ब्रांचेस हो गया, डिराइव्ड ब्रांचेस हो गया, तो वो थोड़ा दिक्कत का विषय हो जाता है क्योंकि वो सब सब्जेक्ट आपका जो यूनिवर्सिटी का जो सिलेबस है वहाँ पर मौजूद नहीं रहता है एंड रहता भी है तो डिटेलिंग कम होता है। अब देखो मैं आपको सब्जेक्ट की लिस्ट बताना चाहूँगा जो कि गेट में पूछा जाता है। कंप्यूटर साइंस की बात करो, ठीक है, ये वीडियो कंप्यूटर साइंस के लिए ही बनाया जा रहा है, जो बच्चे गेट के एग्जामिनेशन कंप्यूटर साइंस के पेपर में देना चाहते हैं। तो देखो ये सब लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट्स हो गए, ठीक है। तो ये दो तो मतलब तो आपका यहाँ से फिक्स नंबर आता है, लाइक एफ टी से आपका पंद्रह नंबर आता है एंड engineering mathematics से तेरह नंबर आता है, ठीक है। तो पंद्रह और तेरह कितना आपका अट्ठाईस नंबर हो गया।
तो 28 परसेंटेज आपका यहाँ से फिक्स्ड है, बाकी 72 परसेंटेज जो है वो यहाँ से पूछे जाएंगे। अब देखो डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स आपका फर्स्ट ईयर में पढ़ा दिया जाता है, ठीक है, ये फर्स्ट ईयर का मतलब हो जाता है। आपका C O A like computer organisation और आर्किटेक्चर, तो देखो ये आपका सेकेंड ईयर में पढ़ा दिया जाता है। हो सकता है कुछ कुछ यूनिवर्सिटी का लाइक आपका थर्ड सेमेस्टर के स्टार्टिंग में स्टार्ट हो रहा है, लेकिन जो मैक्सिमम यूनिवर्सिटी है सेकेंड ईयर तक कंप्लीट हो जाता है। और प्रोग्रामिंग एंड dsa ये तो खैर आपका सेकेंड ईयर से ही मतलब काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है। प्रोग्रामिंग तो खैर आपका फर्स्ट या फर्स्ट सेमेस्टर या सेकेंड सेमेस्टर में आपका सी हो गया, सी प्लस प्लस हो गया, उसको पढ़ा दिया जाता है। एंड जो dsa है वाला पार्ट है वो मे बी लाइक मैक्सिमम यूनिवर्सिटी में थर्ड सेमेस्टर स्टार्ट होता है, ठीक है। तो ये भी आपका मान के चलिए, ये तो खैर इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये नहीं तो कुछ भी नहीं, ठीक है। प्लेसमेंट में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही वाला पार्ट है, तो ये तो खैर मैक्सिमम बच्चा कर ही लेता है। टीओसी जो है वो आपका आ, कुछ कुछ यूनिवर्सिटी में थर्ड ईयर में होता है, कुछ कुछ यूनिवर्सिटी सेकंड ईयर में होता है। कंप्यूटर डिज़ाइन थर्ड ईयर में कुछ कुछ यूनिवर्सिटी में होता है, मैक्सिमम यूनिवर्सिटी में बात करूँ, ठीक है। dbms, अब देखो ये जो सब्जेक्ट है ये किसी किसी का सिक्स सेमेस्टर में हो जाता है या किसी किसी का फिफ्थ सेमेस्टर में हो जाता है। आपका जो os है ये सिक्स सेमेस्टर में होता है जनरली, ठीक है, एंड नेटवर्किंग सिक्स सेमेस्टर में हो जाता है। तो ये मैं बता दिया, ठीक है। तो बोलने का मतलब ये है कि आप जब ये पढ़ाई कर रहे हो तो ध्यान से पढ़ाई करना, ठीक है। एंड आपका अगर ब्रांच सीएससी है, आईटी है, सीएससी स्पेशलाइजेशन है, तो ये सारे सब्जेक्ट आपके रहेंगे ही रहेंगे। मैक्सिमम यूनिवर्सिटी की बात कर रहा हूँ, ठीक है। हो सकता है लाइक स्पेशलाइजेशन आप अगर लिए हो तो डिटेलिंग कम होगा, लेकिन हाँ जी आपको पढ़ाया जाएगा। तो यहाँ पर ऐसा बात नहीं है कि आप अगर प्लेसमेंट के लिए पढ़ाई कर रहे हो तो आप गेट का पढ़ाई नहीं कर सकते हो। देखो कुछ कुछ सब्जेक्ट है जो प्लेसमेंट में नहीं पूछे जाते, ठीक है। मैं वो सब सब्जेक्ट का पूरा नाम मैं बता दे रहा हूँ कि हाँ जी ये प्लेसमेंट के लिए ये इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट नहीं है। तो देखो एप्टी तो इंपॉर्टेंट है ही, ठीक है, हर एक एग्जामिनेशन में, ओके, तो ये तो करना ही पड़ेगा। engineering mathematics से सवाल नहीं आते हैं, ठीक है। मैं ये प्लेसमेंट की बात कर रहा हूँ, ये मैं पी लिख रहा हूँ, ठीक है, तो पी समझ में आएगा। डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स से नहीं आते, ठीक है, यहाँ से ऑब्वियसली सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। टीओसी से कुछ कुछ कंपनियां हैं जो यहाँ से सवाल पूछती है, तो इसको मैं लाइक एलिमिनेट ही कर रहा हूँ, ठीक है। मैक्सिमम मैं कंपनी की बात कर रहा हूँ। कंपाइलर डिज़ाइन, देखो ये कंपाइलर डिज़ाइन का लाइक इंटरव्यू के वक्त हो सकता है आपसे पूछ दिया जाएगा सवाल, ठीक है। अगर आप मेंशन करके रखोगे रिज्यूमे के वक्त जो हायर पैकेज प्रोवाइड करती है लाइक 15 प्लस एल पी, 20 प्लस एल पी, तो इसको मैं, मैं ये लिख दे रहा हूँ, ठीक है। देन यहाँ से, देन यहाँ से एंड देन यहाँ से। अगर मतलब सारा जो मतलब कंपनी का बात करें, ठीक है, मैक्सिमम कंपनी का, तो इसको मैं, मैं खैर एलिमिनेट कर दे रहा हूँ, ठीक है। ये उतना इंपॉर्टेंट मतलब पूछा नहीं जाता, पूछा जाता है लेकिन मैक्सिमम कंपनी में जनरली यही पूछा जाता है। मैं जो सर्कल कर रहा हूँ, ठीक है, आपका ये हो गया, आपका ये हो गया, और ये हो गया, ठीक है। बाकी मैं जो अंडरलाइन नहीं किया हूँ, लाइक टीओसी में अंडरलाइन नहीं किया हूँ, आपका कंपाइलर डिज़ाइन में अंडरलाइन नहीं किया हूँ, C O A computer organisation and architecture, digital electronics and engineering mathematics. तो ये देखो यहाँ से प्लेसमेंट में सवाल मतलब एग्जामिनेशन जो कंडक्ट करवाते हैं वो ऑनलाइन मोड या ऑफलाइन मोड, तो जनरली यहाँ से सवाल नहीं आता है, ठीक है। तो अगर आप गेट का तैयारी कर रहे हो एंड आपका like C S C I T, C S C specialisation branch से बिलोंग करते हो, तो पहला तो आपका ये हो गया नंबर वन, देन ये number two, number three, number four and number five. तो ये पांच चीज़ें आपको लाइक एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ रहा है। बाकी जो चीज़ें हैं वो तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा फॉर प्लेसमेंट पर्पसेस, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि लाइक गेट का सिलेबस मेरे लिए काफ़ी वास्ट हो जाता है, ठीक है। अब देखो ऐसा भी नहीं सब में वेटेज काफ़ी जाता है। देखो आपका जो ये हो गया सी ओ ए हो गया, आपका टी ओ सी हो गया, आपका कंपाइलर डिज़ाइन हो गया, तो यहाँ से मतलब ज़्यादा वेटेज नहीं होते हैं, ठीक है। आपका यहाँ से engineering mathematics and digital electronics, तो यहाँ से सबसे ज़्यादा वेटेज होता है। मतलब मैं जो पाँच की बात कर रहा हूँ, तो पाँच आपका ऐसा सब्जेक्ट है जो कि प्लेसमेंट के लिए जनरली नहीं पढ़ा जाता है, बच्चे उसका नहीं पढ़ते। मतलब कुछ कुछ कंपनियाँ पूछती है वहाँ से सवाल, लेकिन अगर मैक्सिमम कंपनी देखें तो ये जो पांच सब्जेक्ट है जो मैंने नाम बताया, पहला आपका engineering mathematics हो गया, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, सी ओ ए हो गया, टी ओ सी हो गया, कंपाइलर डिज़ाइन हो गया, एक दो तीन चार पाँच। तो यहाँ से जनरली उनका जो एग्जाम होता है, एग्जाम कंडक्ट करवाते हैं ऑनलाइन ऑफलाइन मोड से, तो वहाँ से जनरली सवाल नहीं आता है, ठीक है। तो गेट के लिए आपको ये जो पाँच चीज़ें हैं अलग से पढ़ना पड़ रहा है। एंड देखो engineering mathematics से ऑब्वियसली आप अगर बीटेक कर रहे हो एंड तो क्लास इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ आपका अगर बेस स्ट्रॉन्ग है मैथमेटिक्स में तो आप कर लोगे, ज़्यादा टफ होता है नहीं, ठीक है। लाइक सही बच्चे स्ट्रॉन्ग होते हैं मैथमेटिक्स में। आप अगर बीटेक कर रहे हो क्योंकि ऑब्वियसली आप एग्जाम कोई ना कोई दिए होगे, एंट्रेंस एग्जामिनेशन एंड मैथमेटिक्स सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए बोला जाता है कि बीटेक में मैथमेटिक्स कंपलसरी है, क्योंकि आपका लाइक मिनिमम चार सेमेस्टर में तो मैथमेटिक्स रहता ही रहता है। कुछ कुछ लाइक यूनिवर्सिटी में छः सेमेस्टर मैथमेटिक्स पढ़ना पड़ता है, ठीक है, लेकिन मैक्सिमम यूनिवर्सिटी में चार सेमेस्टर में मैथमेटिक्स आपको पढ़ाया ही जाता है, ठीक है। तो आप पहले ट्राई ये कीजिएगा कि ये जो तो सब्जेक्ट हो गया आपका engineering mathematics हो गया, आपका जो डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, ये मुझे बढ़िया से कर लेना है, ठीक है। इसको करने के बाद मुझे जो ये जो तीनों है इसको तीन करना है। ऐसा नहीं करना है कि मुझे यही मैं पहले तीनों स्टार्ट कर दूँ। तो I think आपको समझ में आ रहा होगा मैं क्या बताना चाहता हूँ, ठीक है। तो ये तो प्लेसमेंट के लिए इंपॉर्टेंट है ही, नेटवर्किंग, os, मैं फिर से लिख दे रहा हूँ dbms, आपका ये हो चुका एंड ये हो चुका। बाकी आपको ये पढ़ना पड़ेगा वन, टू थ्री फोर फाइव। तो ट्राई कीजिएगा जो वन है एंड जो टू है पहले उसको मैं कंप्लीट कर लूँ, देन ओनली आप थ्री फोर फाइव पर मूव कीजिएगा। तो देखो अगर कंक्लूजन निकला जाए वीडियो का तो मैं यही बोलना चाहूँगा, आप अगर सपोज प्लेसमेंट पर ही टारगेट कर रहे हो तो पहले जी आप ये सब कर लीजिए, लाइक आपका एफ टी हो गया, आपका प्रोग्रामिंग एंड dsa हो गया, ठीक है, then dbms हो गया, os हो गया, नेटवर्किंग हो गया, इसको पहले कंप्लीट कर लीजिए। एंड ये कंप्लीट करते तो आपका आधा जो सिलेबस है वो ख़त्म हो जाता है, गेट का भी ख़त्म हो जाता है, बस आपको और आधा ख़त्म करना होता है। एंड डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स ज़्यादा वास्ट है, लेकिन हाँ आप लाइक मैनेज कर लोगे, ठीक है, ज़्यादा उससे मतलब कॉम्प्लेक्स सवाल पूछे नहीं जाते हैं। आप अगर पी वाई क्यू बड़े से कर लेते हो then yes you can easily score a good marks in that particular subject. और engineering mathematics देन ये जो मैं जो तीन सब्जेक्ट बनाया उसको करना है। सो आई थिंक आपको मतलब समझ में आ चुका है कि लाइक मुझे क्या करना चाहिए। देखो मतलब आपका अगर branch C S I T C S A specialist है तो ज़्यादा दिक्कत का बात है नहीं, क्योंकि ये सब चीज़ें तो आपका सेमेस्टर में पढ़ाया जाता है। दिक्कत उनके लिए हो जाता है जो लाइक बाकी सब ब्रांच से बिलोंग कर रहा है, ठीक है। लेकिन ये बच्चे काफ़ी सारे सवाल पूछते हैं कि लाइक मेरे लिए गेट है कि नहीं है, प्लेसमेंट में आ, क्या मुझे फोकस करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, मुझे गेट में फोकस करना चाहिए, ठीक है। और देखो गेट के एग्ज़ाम अगर देते भी हो तो आपके ऑप्शन बढ़ जाते हैं। ऐसा नहीं कि गेट के एग्ज़ाम देने दे सिर्फ एम टेक के लिए ही दिया जाता है। आपका अगर रैंक अच्छा आता है तो आप पी एस यू जॉब भी प्राप्त कर सकते हो, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि लाइक गेट के एग्जामिनेशन बस मतलब एम टेक के लिए किया जाता है, ऐसा बात नहीं है। आप अगर प्लेसमेंट ओरिएंटेड ही पढ़ाई कर रहे हो देन ऑल्सो गेट आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है। बाकी वीडियो अच्छा लगा तो अपने फ्रेंड में शेयर जरूर कीजिए। एंड इसके पहले मैं और भी कुछ वीडियोस बना रखा हूँ रिगार्डिंग गेट, तो आप उसको भी देख सकते हो, सबका लिंक डिस्क्रिप्शन मौजूद है। एंड और किस टॉपिक पर वो कंटेंट चाहिए प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें इन्फॉर्म कर सकते हो।